आंध्रे शेत्रे के उत्तरी तट पर एक जंगल था। उस वन में कश्मोरा नाम की एक शैतान रहती थी। कश्मोरा को मॉडलिंग का शौक था और उसने कई जगहों पर कोशिश भी की थी। लेकिन कश्मोरा को इसलिए ठुकरा दिया गया क्योंकि वो क्याट वॉक नहीं जानती थी। कश्मोरा ने कुछ साल तक इंतजार किया, ये सोचकर कि उसे मौका नहीं मिला, वो दास रहने लगी और एक दिन मर गई। कश्मोरा उस अधूरी इच्छा के कारण शैतान बन गए। मौत के बाद भी उसकी इच्छा नहीं मरी। उसने मौत के बाद भी कैट वॉक सीखने की काफी कोशिश की। कश्मोरा आधी रात को जंगल में कैट वॉक की प्रैक्टिस करती थी, वो उस तरफ से जा रहे लोगों से उसे कैट वॉक सिखाने के लिए कहती। जब लोग कहते कि उन्हें नहीं पता है, तब भी वो उनकी बात नहीं मानती। और जब वे भागने की कोशिश करते, तो उ सीबतों से बच जाता था, एक दिन रामू को आधी रात को जंगल से गुजर कर यात्रा करनी पड़ी, हमेशा की तरह कश्मोरा वहां कैट वॉक की प्रैक्टिस कर रही थी, अचानक वो कश्मोरा के सामने आ गया, शैतान को देखकर रामू थोड़ा डर गया, फिक्र मत करो मैं तुमको नुकसान नहीं पहुचाऊंगी क्या मतलब? तुम शैतान नहीं हो क्या? मैं एक शैतान ही हूँ, लेकिन मैं तुमको नुकसान नहीं पहुचाऊंगी शैतानों का नया नियम? ये कब से लाबू हुआ है? मानते क्यों नहीं कि मैं एक ऐसी शैतान हूँ जो लोगों को नहीं मारती। लोग कहते हैं कि शैतान मनुष्यों को मार डालते हैं और उन्हें खा जाते हैं. इसलिए मैं भी पूछ रहा हूँ। पाजी आदमी, क्या तुमको लगता है कि हम भूत बिना किसी कारण लोगों को मार डालते हैं? हम भी पहले इंसान ही थे ना, हमें भी पता है मानवता क्या होती है, लेकिन हम उन लोगों को मारते हैं, जो हमारी इच्छा को पूरा करने से मना कर देते हैं. अगर हम जो कहें वो उसे मान ले? अच्छा अच्छा, क्या मन माना है मुझसे, वो बताओ. भूग तुम्हें लगती नहीं होगी, प्यास भी नहीं, भूत, कपड़े भी नहीं बदलते, तो फिर क्या इच्छा हो सकती है? जब हम अधूरी इच्छाओं के साथ मरते हैं न, तो शैतान बन जाते हैं, तुम एक भले आदमी हो. तो फिर बताओ मुझे, तुम कैसे बन गई एक शैतान? क्यूंकि मेरी एक इच्छा अधूरी रह गई. कौन सी इच्छा? मैं क्याट वॉक नहीं सीख पाई. तुमने मेरा इतना सारा समित जबरन बरबाद करा, मैं तुम्हें जिन्दा नहीं चोड़ूंगी, तुम्हें मार कर खा जाओंगी. तुमको क्या खाना है? मैं क्या तुम्हें चिकन करी या मटन करी दिख रहा हूँ? तुम जो चाहे कहो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ने वाली आरे नहीं नहीं मुझे मत मारो, मैं catwalk सिखाता हूँ तुम्हें, नाराज मत हो यार जब तुम्हें पता ही नहीं कि catwalk होती क्या है, तो तुम मुझे सिखाओगी क्या मैं सिखाऊंगा पक्का सिखाऊंगा मुझे थोड़ा समय दो ऐसा कहते हुए वो कुछ सोचने लगा और अच्छानक उसके दिमाग की बत्ती जली कितना समय लोगे सिखाना शुरू करो या मरो पहले ये बताओ कि catwalk सीख कर तुम क्या हसल करना चाहती हो मेरी रूख को तभी सुकून मिलेगा जब मैं catwalk सीख लूँगी तब मैं इस दुनिया को छोड़ सकती हूँ तो फिर एक बिल्ली लेकर आओ फिर सिखाता हूँ catwalk बिल्ली? क्यूँ? catwalk और है क्या? एक बिल्ली के चलने की शैली मैं तुमको catwalk सभी सिखा सकता हूँ जब यहाँ एक बिल्ली हूँ शैतान राजी हो गई और जादूई शक्ती का उपयोग करके एक बिल्ली ले आई ये लो ये रही बिल्ली कश्मोरा ने बिल्ली रामू को दे दी इसके बाद रामू ने बिल्ली को जमीन पर रखकर सीटी बजाई तुरंट वहाँ से बिल्ली भाग गई बिल्ली को इस तरह भगा क्यों दिया? मुझे बिल्ली लाने के लिए क्यों का? वही तो राज है तुम कैट वॉक तभी सीख पाओगी जब तुम बिल्ली को पकड़ो और उसके साथ चलो बिल्ली की तरह ही चलना है वाह! बहुत शुक्रिया तुम्हारी वज़े से मुझे कैट वॉक सीखने का तरीका आ गया लेकिन एक नियम है जिसका पालन करना होगा अपनी ताकत का इस्तमाल बिल्ली के ऊपर नहीं करोगी तुमको इसकी देखभाल करते हुए इसे अपने नियंतरन मिलाना होगा और इससे कैट वॉक सीखनी होगी अगर तुम अपनी हग पार करोगी तो अपने जीवन में कभी कैट वॉक नहीं सीख पाओगी ये कहका रामू तो चला गया उसके बाद कश्मोरा का बिल्ली को पकरने का संघर शुरू हुआ बिल्ली को पकरने की कोशिश करते हुए वो कैट वॉक सीखना ही भूल गई अच्छी बात ये रही कि ग्रामिनों को उस शैतान से मुक्ती मिल गई हम अपनी सूजबूच से किसी भी समस्या का समाधान कर सकते हैं